गाइस, बैंगन का भरता सभी को बहुत पसंद आता है। अगर बैंगन को भूंज करके बनाया जाए तो भरता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। लेकिन शहरों में क्या होता है कि बैंगन को हमें भूंजने के लिए कंडा वगैरह मिल नहीं पाता है, जिसकी वजह से हम जो है भरता बना नहीं पाते हैं। तो आज मैं आप लोगों को एकदम सिंपल तरीका बताने वाली हूँ, जिससे कि आप गैस पे भूंज करके भरता बहुत ही टेस्टी बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और साथ में इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन प्रेस करेंगे ताकि ऐसी रेसिपी आप लोगों को फ्यूचर में मिलती रहे। तो इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए बैगन। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा बैगन लिया हुआ, ये पर्पल वाला बैगन लिया है। बात करें वजन की तो ये बैगन 200 ग्राम है। बैगन को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए कि कीड़े वगैरह तो नहीं है। और उसके बाद हम बैगन के ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। साथ में मैंने यहाँ पर लिया हुआ है तीन टमाटर। टमाटर भी मैंने 200 ग्राम लिया है। टमाटर में भी अच्छी तरह से हम लोग सरसों का तेल लगाएंगे। उसके बाद फिर हमें सभी चीज़ों को भूंजना है। तो क्या करिए, गैस ऑन करिए और बैगन को जो है गैस के ऊपर रख करके इस तरीके से भूंज लीजिए। जैसे मैं भूंज रही हूँ, अब ध्यान से देखिए, आपको ऐसे ही बैगन भूंजना है। तो अलट पलट करते हुए, आगे पीछे करते हुए पाँच से सात मिनट में आपका बैगन बढ़िया से भूंज करके रेडी हो जाएगा। बैगन जो है ना भूंजने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। जहाँ पे बैगन की जड़ है ना, यहाँ पे थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा। तो आप जो है इसे अलट पलट करते हुए अच्छी तरह से भूंज लीजिए। सरसों का तेल बैगन के ऊपर लगा करके फिर आप बैगन को भूंजते हैं ना, तो बैगन को भूंजने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बैगन जल्दी से भून जाता है और ज़्यादा जलता भी नहीं है। तो लगभग सात मिनट का टाइम हो रहा है। बैगन को हल्का सा प्रेस करके चेक कर लेंगे कि बैगन हमारा अच्छी तरह से भून गया है कि नहीं। तो इसका कलर जो है दिख रहा है कि बढ़िया से भून चुका है। गरम है तो आप थोड़ा सा प्रेस करके चेक कर लीजिए। और अब बैगन को हम रखेंगे जो है साइड में। बैगन के बाद जो है हमें टमाटर और लहसुन वगैरह भी भूनना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक जाली। तो इस तरीके से जाली के ऊपर रख करके भूंजेंगे ताकि हम अच्छी तरह से सभी चीज़ों को भूंज पाएँ। तो टमाटर रख दिया है मैंने, लहसुन भी रख देंगे और हरी मिर्ची भी रख देंगे। हरी मिर्ची ज़रूरी नहीं है भूंजना, लेकिन फिर भी मैंने भूंज लिया है आप लोगों को दिखाने के लिए। तो फ्लेम जो है मीडियम रखिए और इसे जो है अलट पलट करते हुए भूंजेंगे। तो टमाटर को भी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जल्दी से हमारा टमाटर भी भून जाएगा। तो इसे भी पाँच से सात मिनट का टाइम लग जाएगा। अलट पलट करते हुए बढ़िया से भूंजेंगे हम लोग। तो जगह थोड़ी थोड़ी से चेंज करते जाएंगे। जैसे जैसे जो है ना टमाटर भूनता जाता है तो टमाटर की जो स्किन है वो जलने लगती है। कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे हो, जो एक टमाटर है उसकी स्किन काफ़ी जो है जल गई है और लहसुन भी बढ़िया से भूंज के रेडी हो गया है। तो लहसुन को हम लोग रख देते हैं साइड में, क्योंकि अब इसे ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है लहसुन को। और हरी मिर्ची भी हटा लेते हैं। टमाटर भी अभी एक टमाटर बचा हुआ है भूनने को, तो इसे भी भून लेते हैं। बाकी टमाटर सारे भून गए हैं। तो जब टमाटर बढ़िया से भून जाए, चारों तरफ से आप टमाटर की देखो कि स्किन जो है वो सॉफ्ट हो गई है, तो इसे भी हम लोग बाहर निकाल लेंगे।
उसके बाद जो है ना, रख दीजिए दस मिनट सेट होने के लिए, यानी ठंडा हो जाइए। जब सभी चीज़ ठंडा हो जाए ना, फिर हम लोग जो है इसका छिलका निकाल लेंगे। तो इस तरीके से आप गैस में भून करके फिर भरता बनाते हो ना तो बिल्कुल भी जो है इसके ऊपर राख वगैरह नहीं लगती है। जैसे कि आप कंडे के ऊपर अगर बैगन और टमाटर को रख करके भूनते हो तो काफ़ी ज़्यादा मिट्टी और राख लग जाया करती है और गैस में भूनते हैं तो एकदम जो है बढ़िया रहता है, कोई भी धूल मिट्टी नहीं लगती है। सारा छिलका निकाल लीजिए। उसके बाद फिर बैगन को इस तरीके से जो है ना अंदर से चेक कर लेंगे कि कहीं कीड़ा वगैरह तो नहीं है, क्योंकि काफ़ी बार ऐसा होता है कि ऊपर से बैगन एकदम फ्रेश होता है और अंदर कीड़ा होता है। तो आप इस तरीके से बढ़िया से चेक कर लीजिए। बैगन तैयार है, इसे साइड में रखेंगे और टमाटर का भी हमें इसी तरीके से छिलका उतार लेना है। तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है टमाटर का छिलका, तो इसे उतारने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, फटाफट जो है छिलका निकल जाता है। तो जैसे मैंने आपको एक करके बताया है, ऐसे ही बाकी जो टमाटर है उनका भी छिलका निकाल लीजिए और हरी मिर्ची को भी ऐसे ही साफ़ कर लेंगे। उसके बाद बात आती है लहसुन की, तो लहसुन को भी इसी तरीके से छिलका निकाल करके बाहर कर लेंगे। तो जब आप लहसुन को भूनेंगे ना तो लहसुन जो है ना जब भूनता है तो बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है और लहसुन को भून करके जब भरता बनाइए तो और ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो सभी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से साफ़ किया है, उसके बाद हम इसे मैश करेंगे। तो वापस मैंने उसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है सभी चीज़ों को और एक जो है ना कांटा चम्मच की सहायता से मैश कर लेंगे। आप चाहो तो हाथ से भी मैश कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से बढ़िया से मैश कर लीजिए। कांटा चम्मच से क्या होता है ना कि ज़्यादा अच्छे से मैश हो जाता है और अभी थोड़ा थोड़ा सा गर्म भी है अंदर से, इसलिए मैंने कांटा चम्मच का यूज़ किया है। और इस तरीके से हाथ से भी मिक्स किया जा सकता है, हाथ से और अच्छे से मिक्स हो जाता है भरता। तो ये बढ़िया से परफेक्ट एकदम मिक्स हो चुका है। इसमें हम लोग डालेंगे प्याज। अगर आप पसंद करते हो ना तो प्याज ज़रूर डालिएगा, बहुत बढ़िया लगेगा। साथ में हरी मिर्ची ऐड करेंगे। हमने जो है हरी मिर्ची को भूंज करके भी यूज़ किया है, तो जितना तीखा आप बनाना चाह रहे हो उस हिसाब से हरी मिर्ची का यूज़ करिएगा। सभी चीज़ों को एक बार फिर से मिक्स कर दीजिएगा और फिर हम लोग इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर देते हैं। जैसे कि मैंने एक चम्मच नमक लिया है, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। साथ में ऐड करेंगे एक से डेढ़ चम्मच सरसों का तेल। तो ये मैंने कच्चा सरसों का तेल लिया है। भरते में बहुत ही बढ़िया जो है सरसों के तेल का टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर यूज़ करिएगा। साथ में हम लोग इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। जब आप भरते में नींबू का रस यूज़ करते हो ना, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाता है। उसके बाद हरी धनिया थोड़ा सा बारीक चॉप करके यूज़ करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आपका ये बहुत ही सिंपल सा और टेस्टी भरता बन करके तैयार हो चुका है। आप इस तरीके से अगर एक बार अपने घर में भरता बना करके ट्राई करेंगे ना, यकीन मानिए सभी को बहुत पसंद आएगा और सभी लोग बहुत तारीफ़ करेंगे और आपसे पूछेंगे कि आपने इस भरते को कैसे बनाया है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे comment करके comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत खुशी होगी। मिलते हैं एक नई रेसिपी में। Bye guys.